हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग कर रहे हैं human health and disease and in the previous lecture हमने diseases यहाँ तक यानी फंगल diseases तक फिनिश कर लिया था। इसके बाद मैंने आपको ये चीज़ें कुछ यहाँ पे मेंशन की थी कि आपने ये स्टडी करना है रिगार्डिंग कि कैसे हम इन diseases को अवॉइड कर सकते हैं by maintaining personal and public hygiene. ठीक है, बॉडी को क्लीन रखना है, clean drinking water, food, vegetables, fruits करना है और प्रॉपर डिस्पोजल ऑफ वेस्ट होना चाहिए और एक्सक्रीटा यानी सीवेज जो डिस्कार्ड होता है वो कैसे सही तरीके से करना है, प्रॉपर तरीके से क्लीनिंग और डिसइंफेक्शन होनी चाहिए पानी के रिजर्वायर्स की, पूल्स की, सेसपूल्स, टैंक्स की और हाइजीन प्रैक्टिसेस हम लोगों को पब्लिक केटरिंग में भी ज़रूरी है। ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर बाहर जब खाते हैं तो उसी टाइम पे ज़्यादातर लोग बीमार होते हैं। तो इन्हीं सभी अगर हम फूड एंड वाटर के द्वारा ऐसे अगर हाइजीन मेंटेन करें तो फूड एंड वाटर के द्वारा फैले जाने वाली जो बीमारियां हैं जैसे कि टाइफाइड, अमीबियासिस, एस्कैरियासिस, इन सब से हम बच सकते हैं। In case of airborne diseases जैसे न्यूमोनिया, कोल्ड, ऊपर जो हमने फॉलो किए हैं इनके अलावा हम लोग जो इन्फेक्टेड लोग हैं इनसे कंटैक्ट अवॉइड करके या इनकी बिलोंगिंग्स को टच, जैसे कि ऑब्वियसली कि छींकेंगे खांसेंगे तो अपनी चीज़ों को भी टच करेंगे, तो उन चीज़ों से भी दूरी बनानी चाहिए और ऐसे इन्फेक्शन वाले इंसान से भी थोड़ा सा हमें सोशल डिस्टेंसिंग जिसको आजकल के टाइम पे हम लोग कह रहे हैं उसको फॉलो करना चाहिए। जैसे कि फिर आगे diseases like malaria and filariasis, तो ये इंसेक्ट वेक्टर्स की तरह होते हैं, तो हमें ऐसे वेक्टर्स को और इनके ब्रीडिंग ग्राउंड्स को क्लियर करने की भी हम लोग को ट्राई करना चाहिए। तो तीन कैटेगरीज कर ली हमने। अब ये ज़्यादातर मच्छर वगैरह जो होते हैं ये पानी में अपने लार्वा वगैरह छोड़ते हैं, तो ऐसे पानी खड़ा पानी में छोड़ते हैं, तो खड़ा पानी हमें होने नहीं देना चाहिए। ठीक है, अपने आसपास या जैसे आपने देखा होगा कि कूलर्स वगैरह में भी जो पानी काफ़ी दिन तक अगर लोग चेंज नहीं करते तो उसमें भी ये चीज़ रहता है, तो उसको खड़ा रहना देना नहीं चाहिए। तो regular cleaning house hold coolers की, मस्किटो नेट्स का इस्तेमाल होना चाहिए। गैम्बूजिया के बारे में आपको बताया था मैंने कि इनको छोड़ सकते हैं हम लोग पॉन्ड्स में, स्वैम्स में, तो आ, ये बेहतर रहता है, मस्किटो लार्वे पे फीड कर जाती है। स्प्रेइंग इंसेक्टिसाइड डिचेस यानी नालियों में, ये सब जगह पे हम लोग इनको स्प्रे कर सकते हैं, छप्पड़ों में स्प्रे कर सकते हैं ताकि ये इंसेक्ट्स वगैरह, मस्किटोज वगैरह वहाँ पे ख़त्म हो सकें और फैले नहीं। डोर्स एंड विंडोज़ में जाली लगानी चाहिए ताकि मच्छर अंदर ना आ सकें।
ठीक है, तो ये सब चीज़ें हमें करनी चाहिए। जैसे कि एडीज़ मस्किटो काफ़ी बड़ा होता है और चिकनगुनिया, डेंगू जैसी बीमारियाँ फैला रहा है। Aedes mosquito is the tiger mosquito. तो ये जो बीमारियाँ फैला रहा है इनसे हम दूर हो सकते हैं। अब बायोलॉजिकल साइंस ने काफ़ी एडवांसमेंट की है, तो इफेक्टिवली हम लोग काफ़ी इन्फेक्शियस यानी फैले जाने वाले डिजीज़ से फाइट कर पा रहे हैं। ठीक है, वैक्सीन इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम्स के सहारे। तो large number of infectious disease, polio, diphtheria, pneumonia, tetanus को काफ़ी हद तक हम लोग कंट्रोल कर चुके हैं। स्मॉल पॉक्स जैसे डिजीज़ को बिल्कुल ख़त्म भी कर चुके हैं। और बायोटेक्नोलॉजी ने हमें एक नई और सेफर वैक्सीन भी बना सकते हैं, जैसे कि टोमेटो और उसकी हमने बात की थी। ठीक है, उसको बस you know launch नहीं प्रॉपर तरीके से हम लोग बना पा रहे हैं, लेकिन अभी तक वो इतना लॉन्चिंग उन, उनकी एफिशिएंटली नहीं हुई है, तो वो चीज़ें भी हम नियर फ्यूचर कर पाएंगे। So discovery of antibiotics and other drugs भी हमें काफ़ी हद तक इन चीज़ों ने भी हमें मदद किया इन्फेक्शियस diseases को कंट्रोल करने में। Let's talk about immunity. Immunity क्या है? ये नया टॉपिक हमारा स्टार्ट हो रहा है diseases के बाद। Immunity, Immunity मतलब बॉडी की क्षमता बीमारियों से बचने की, बॉडी की क्षमता बीमारियों से बचने की। ठीक है, तो काफ़ी सारी however only a few of these exposures result in disease. ठीक है, हमेशा अब देखो काफ़ी सारे हम लोग इन्फेक्शियस एजेंट से हमारा इनकाउंटर होता रहता है, लेकिन हर बार हम लोग बीमार नहीं होते। रीज़न क्या है कि हमारी बॉडी में क्षमता है, कैपेबिलिटी है अपने आप को बचाने की ऐसे काफ़ी फॉरेन एजेंट से। अब बॉडी की इस क्षमता को डिजीज़ कॉजिंग ऑर्गेनिज्म से लड़ने की इस क्षमता को कहते हैं immunity. This overall ability of the host to fight against disease causing organism conferred by यानी कि provided by immune system is known as immunity. Immunity अब ये दो तरह की होती है, इननेट Immunity, अक्वायर्ड Immunity. ठीक है, इनके बारे में एक एक करके पढ़ते हैं। इननेट Immunity मतलब इनबॉर्न Immunity, इननेट मतलब inborn immunity at the time of birth, which is present at the time of birth. Innate से मतलब है इनबॉर्न यानी पैदाइशी, तो ये पैदाइशी तौर से हमें मिलती है, इनबॉर्न Immunity है। It is accomplished by providing different types of barrier. Different types of barrier इसमें हम प्रोवाइड कर पाते हैं ताकि फॉरेन एजेंट्स हमारे अंदर एंटर ना कर सकें या हमें बीमारी ना लगा सकें। अगर अंदर एंटर कर भी जाए तो बीमारी ना लगा सकें, या एंट्री रोकेंगे या उसकी ग्रोथ और डिजीज़ कॉजिंग कैपेबिलिटी को रोकेंगे। तो क्या क्या इननेट Immunity में हमारे पास एजेंट्स आते हैं? चार तरह के बैरियर्स इननेट Immunity में हमारे पास आते हैं। कौन कौन से? सबसे पहले फिजिकल बैरियर, हमारी जो स्किन है, स्किन से भी काफ़ी ऑर्गेनिजम्स अंदर एंटर नहीं कर पाते हैं। ठीक है, हाँ, अब हाथ गंदे होंगे, हाथों से तो अंदर सीधा डायरेक्टली कोई चीज़ नहीं एंटर कर सकती, लेकिन अगर हम बिना हाथ धोए खाना खाने बैठ जाएंगे तो हम उसको अंदर एंटर करवा सकते हैं। तो स्किन वैसे एक मेन बैरियर का काम करती है जो अंदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को नहीं जाने देती है, इम्परमेबल सब्सटेंस होती है, ठीक है। म्यूकस कोटिंग एपिथेलियम जो हमारे रेस्पिरेटरी, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल और यूरिनोजेनाइटल ट्रैक्ट में जो हमारी म्यूकोसा है, तो ये भी एक तरीके से स्किन की ही तरह हमारे काफ़ी ऑर्गेनिजम्स को रोक लेती है और अंदर जाने नहीं देती है, ठीक है। फ्लो आउट करवाने में इन चीज़ों को मदद करती है काफ़ी काफ़ी सब्सटेंसेस को, सभी को नहीं, काफ़ी सब्सटेंसेस को। Physiological barriers, physiological barrier, physical का मतलब था प्रॉपर एक फिजिकल सब्सटेंस ऐसा जो एक बैरियर का काम कर रहा है, दीवार का काम कर रहा है। फिजियोलॉजिकल का मतलब फंक्शनल, कोई चीज़ जो कोई फंक्शन परफॉर्म करके इस चीज़ को रोक रही है, ठीक है। सेकंड आ गया फिजिक फिजियोलॉजिकल, यानी फिजियोलॉजी का मतलब होता है फंक्शन। तो एसिड होता है स्टमक में, ये क्या फंक्शन, ये एसिडिटी जो स्टमक की काफ़ी माइक्रोब्स को, जैसे हम लोग खाना खाते हैं तो स्टमक में जाके ही ऐसे काफ़ी माइक्रोब्स ख़त्म हो जाते हैं। मुंह का जो हमारा सलाइवा है इसके अंदर पर्टिकुलर होता है लाइसोजाइम, ठीक है। काफ़ी सारे ऑर्गेन चीज़ें होती होंगी, लेकिन स्पेशली हम लोग कहेंगे लाइसोजाइम इसमें काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। लाइसोजाइम पर्टिकुलरली क्या होता है, जो बैक्टीरियल सेल वॉल को डिज़ोल्व कर देता है। टीयर्स, टीयर्स में भी लाइसोजाइम जैसे सब्सटेंसेस होते हैं जो माइक्रोबियल ग्रोथ को रोकते हैं, ठीक है। तो ये ऐसे कुछ चीज़ें हैं जो फिजियोलॉजिकल बैरियर का काम कर रही हैं। Then third category आती है सेलुलर। ये चीज़ें देखो, सलाइवा, एसिड, <coughs> टीयर्स का बनना, ये पैदाइशी होता है, हर इंसान में होता है। स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन फिजिकल बैरियर्स में किए, ये भी सभी ऑर्गेनिजम्स में होती हैं। चार तरह के बैरियर करने हैं। थर्ड बैरियर पे हम लोग आते हैं फिजिकल फिजियोलॉजिकल के बाद सेलुलर बैरियर, यानी कि सेल्स खुद बैरियर्स का काम करते हैं। अब डब्ल्यू बी सीज को हम कहते हैं कि ये हमारे सोल्जर्स हैं, जैसे कि न्यूट्रोफिल्स। न्यूट्रोफिल्स को हम पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं। पॉलीमॉर्फो यानी कि अपनी ये मॉर्फोलॉजी चेंज कर पाते हैं। हमें पता है कि ये एक टर्म हम इलेवेंथ स्टैंडर्ड में करते हैं, डायपेडेसिस, यानी कि ये अपनी शेप चेंज करके ब्लड वेसल से निकल तक पाते हैं, ठीक है। यही ब्लड वेसल में है, कहीं इसकी ज़रूरत पड़ी तो यहाँ से ये अपनी शेप चेंज करके निकल भी जाते हैं, तो अपनी शेप चेंज कर पाते हैं, तो पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर ल्यूकोसाइट्स, ठीक है। तो इस तरीके से ये डायपेडेसिस भी कर पाते हैं, यानी कैपिलरी से अपने आप को एस्केप भी करवा पाते हैं। सो न्यूट्रोफिल्स का बेसिक सब्सटेंस, बेसिक जो काम होता है वो होता है फेगोसाइटोसिस, यानी कि कोई अंदर पैथोजन हमारे ब्लड में अगर चला गया तो उसको ये खा जाते हैं, बिल्कुल जैसे अमीबा अपने खाने को खाता है वैसे ये भी खा जाते हैं। सो फेगोसाइटोसिस एक फिनोमिनन है जो न्यूट्रोफिल्स और मोनोसाइट्स शो करते हैं, ठीक है।
So cellular barriers, polymorphonuclear leukocytes and monocytes, और इसके अलावा नेचुरल किलर एन के सेल्स इनको हम बोलते हैं, natural killer type of cells, N K cells, ठीक है। तो ये ब्लड में होते हैं और ये मैक्रोफेजेस का काम करते हैं, यानी फेगोसाइटोसिस करते हैं और खा जाते हैं ऑर्गेनिजम्स को, ठीक है। तो तीन कैटेगरीज होगी, physical, physiological, cellular barriers. Fourth category आती है साइटोकाइन बैरियर्स। अब ये पहले किया हमने सेलुलर बैरियर्स, यानी सेल्स खुद बैरियर का काम कर रहे थे, अब हम कर रहे हैं साइटोकाइन, यानी कि सेल्स कोई सब्सटेंस रिलीज कर रहे हैं जो बॉडी को बचाएगा, ठीक है। क्या सब्सटेंस हो सकता है ऐसा जो कुछ सेल्स हमारी बॉडी में वायरस इन्फेक्टेड हो जाते हैं। अब वो वायरस इन्फेक्टेड सेल्स, हमें पता है कि सेल वायरस क्या करता है, कुछ सेल्स में मल्टीप्लाई करके उस सेल को बर्स्ट करके फिर नए सेल्स को इन्फेक्ट करना शुरू कर देता है। अब एक तरीके से वो सेल मशीनरी को हैक कर लेता है, जैसे मैंने आपको प्लस वन में बताया हुआ। तो अब ये सेल्स के खुद का भी तो डीएनए अभी इनमें पड़ा हुआ है, ठीक है, इनका डीएनए काफ़ी हैक हो गया, लेकिन अब ये कोशिश करेंगे कि हम तो भाई गए, लेकिन हमारे बाकी साथी सेल्स जो हैं वो बच जाएं। तो ये जो वायरस इन्फेक्टेड सेल्स होते हैं जिनके अंदर वायरस मल्टीप्लाई कर रहा है, ये अपने बाकी साथी सेल्स को बचाने के लिए क्या करता है, ये कुछ ऐसे प्रोटीन्स सिंथेसाइज करना शुरू कर देता है जिनको हम इंटरफेरॉन्स कहते हैं, जो कि बाकी प्रोटीन, तो ये प्रोटीन्स जो इंटरफेरॉन, जो वायरस इन्फेक्टेड सेल्स हैं, ये इंटरफेरॉन्स बाकी नॉन इन्फेक्टेड सेल्स के पास जाते हैं और वायरस इन्फेक्शन से उसको बचाने की पूरी कोशिश करते हैं। इंटरफेरॉन्स ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो वायरस इन्फेक्टेड सेल्स रिलीज करते हैं अपने पड़ोसी सेल्स को वायरस इन्फेक्शन से बचाने के लिए। प्लस कुछ कैंसर सेल्स भी इंटरफेरॉन्स नाम के प्रोटीन्स रिलीज करते हैं जो कि बाकी पड़ोसी सेल्स को कैंसर से बचाने की कोशिश करते हैं। ये कोशिश में हर बार कामयाब हो ये कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये ऐसा अपनी बॉडी कोशिश ज़रूर करती है। सो साइटोकाइन सेल्स के द्वारा सिक्रेट किए जाने वाले प्रोटीन्स। सो ये जो चार बैरियर्स हम लोगों ने स्टडी किए, physical, physiological, cellular and cytokine, ये सभी ऑर्गेनिजम्स में होते हैं। ये कोई after the exposure of organism नहीं होते, ये पैदाइशी हम लोगों में, सभी इंसानों में पैदाइशी होते हैं। सो ये इननेट Immunity या इनबॉर्न Immunity में आते हैं। सो Immunity दो तरह के हो गए बच्चों, इननेट या इनबॉर्न, और दूसरी कैटेगरी अक्वायर्ड Immunity. इननेट या इनबॉर्न के बारे में हम पढ़ चुके हैं। Let's start studying acquired immunity.
तो इननेट Immunity के बाद अक्वायर्ड Immunity स्टार्ट करते हैं। Acquired immunity after birth acquire होती है, acquired after birth and after birth भी आफ्टर एक्सपोजर टू पैथोजन, जब ठीक है आफ्टर बर्थ भी आफ्टर एक्सपोजर टू पैथोजन, एक बार पैथोजन से एक्सपोजर हो जाए, उससे सामना हो जाए, उसके बाद ये Immunity बनती है। ठीक है, तो ऐसी Immunity याद रहती है, मेमोरी बेस्ड होती है। आपको मैंने कितनी बार बताया कि पोलियो की वैक्सीन अगर हम लोग को चाहिए हो तो पोलियो में पर्टिकुलरली क्या होता है, डेड या एटेन्यूएटेड पैथोजन अंदर डाले जाते हैं, तब उससे वो बीमारी लगाने के काबिल तो नहीं होते, लेकिन वो बॉडी में मेमोरी प्रोड्यूस कर देते हैं और फिर वो याद रहती है बॉडी को। और नेक्स्ट टाइम जब असली पोलियो वायरस यानी इन्फेक्शन कॉजिंग पोलियो वायरस भी अंदर एंटर करने की कोशिश करेगा तो वो हमारी बॉडी में ग्रो ही नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो यानी कि सेकंड जो उसका अटैक था बॉडी का, फर्स्ट टाइम एंटीबॉडीज़ बन गई लेकिन वो माइल्ड होती हैं, माइल्ड अटैक होता है, लेकिन हमने तो डेड पैथोजेंस डाले उस पर्टिकुलर केस में। लेकिन सेकंड टाइम जब वो बॉडी से उसका सामना होता है तो बॉडी ज़बरदस्त अटैक उस पर करती है और उसको बिल्कुल ग्रो करने नहीं देती है। तो इसको मेमोरी बेस्ड Immunity बोलते हैं और ये अक्वायर्ड Immunity का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कि ये मेमोरी बेस्ड होती है। ठीक है, यानी कि मेमोरी बेस्ड कैसे, यानी कि वही चीज़ जो मैंने आपको बताया कि पहली बार जब बॉडी एनकाउंटर करती है एक पैथोजन को फर्स्ट टाइम, तो वो एक प्राइमरी रिस्पॉन्स देती है जो लो इंटेंसिटी का होता है। जब सेकंड अटैक उस पर सब्सिक्वेंट एनकाउंटर या सेकंड अटैक सेम पैथोजन का होता है तो वो हाईली इंटेंसिफाइड होता है, जिसे हम सेकेंडरी या एनएमनेस्टिक रिस्पॉन्स कहते हैं। अब इसी बॉडी के टेंडेंसी को हम लोग वैक्सीनेशन में भी इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो ये सेकंड जो अटैक होता है ये एनएमनेस्टिक या हाईली इंटेंसिफाइड क्यों होता है, ये इससे पता चलता है कि बॉडी में मेमोरी रह जाती है, बॉडी को याददाश्त रह जाती है कि पहले एनकाउंटर में इस ऑर्गेनिज्म ने मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश की थी, दूसरे में मुझे रेडी रहना चाहिए कि अगर दूसरी बार मेरे बॉडी पे ये अटैक करेगा तो हम इसको पहले ही अच्छे से आर्मी पहले तैयार कर लेते हैं इसके अगेंस्ट और विगरस अटैक इसके अगेंस्ट करेंगे। ठीक है बच्चा, तो अब प्राइमरी यानी पहला रिस्पॉन्स, सेकेंडरी यानी दूसरा रिस्पॉन्स जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। ठीक है, मैं जहाँ जहाँ पॉइंट करूँगी वहीं पे ध्यान देना, ज़्यादा मत इधर उधर घुमाना आँखें। ठीक है, प्राइमरी और सेकेंडरी इम्यून रिस्पॉन्सेज जो दो तरह के लिम्फोसाइट्स हमने पढ़े हैं प्लस वन में, बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट्स कैरी करते हैं।
ठीक है, जो जैसे ही पैथोजन हमारी बॉडी में एंटर करता है, जैसे ही कोई पैथोजन हमारी बॉडी में एंटर करता है, जो बी लिम्फोसाइट्स होते हैं ये एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करते हैं, यानी उस पर्टिकुलर एंटीजन के अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ कुछ हथियार प्रोड्यूस करते हैं जो कि प्रोटीनेशियस इन नेचर होते हैं। लेकिन टी लिम्फोसाइट्स जो हैं ये खुद जाके लड़ते हैं, क्योंकि बी लिम्फोसाइट्स ब्लड में एंटीबॉडीज़ छोड़ देते हैं और बॉडी ह्यूमर के अकॉर्डिंग जाके उससे लड़ाई की जाती है, तो इसको हम ह्यूमोरल Immunity कहते हैं। The immunity provided by B lymphocytes is known as humoral immunity because it is because this type of immunity is provided through body humour, that is through body fluid, that is by releasing antibodies in the body fluid. T lymphocytes खुद जाके लड़ते हैं, यानी कि सेल्स खुद पार्टिसिपेट करते हैं, तो इसको हम सेल मीडिएटेड Immunity बोलते हैं। तो इस चीज़ को कहाँ पे ये सब क्या लिखा हम लोग पढ़ते हैं। तो जो बी लिम्फोसाइट्स की Immunity के बारे में पहले बात कर लेते हैं। B lymphocytes army of proteins produce करते हैं जिसे हम एंटीबॉडीज़ कहते हैं इन रिस्पॉन्स टू पैथोजेंस। ठीक है, अब जो टी लिम्फोसाइट्स होते हैं ये कोई एंटीबॉडी सिक्रीट नहीं करते, लेकिन खुद जाके लड़ते हैं, प्लस खुद जाके लड़ने के अलावा ये बी लिम्फोसाइट्स को एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करने में मदद करते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि ह्यूमोरल Immunity में दोनों ही पार्टिसिपेट एक तरीके से करते हैं, लेकिन मेनली बी लिम्फोसाइट्स। ठीक है, तो अगर एमसीक्यू आ जाए तो ज़रा ध्यान में ध्यान देना अगर कि आपको क्या चूज़ करना है, ये आपको वे करना पड़ेगा। ठीक है कि कौन सा बेटर आंसर है। Humoral immunity is mainly provided by B lymphocytes, लेकिन क्या टी लिम्फोसाइट का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है? कंट्रीब्यूशन है, थोड़ा बहुत मदद करता है बी लिम्फोसाइट को एंटीबॉडी प्रोड्यूस करने में। ठीक है, अब ये जो एंटीबॉडीज बी लिम्फोसाइट प्रोड्यूस कर रही है ये क्या होती हैं, इसमें चार पेप्टाइड चेन्स होती हैं, चार पेप्टाइड चेन्स, दो हैवी और दो लाइट चेन्स। यहाँ पे ये जो छोटी वाली हैं, ये जो छोटी वाली हैं इनको हम क्या देते हैं, लाइट चेन्स, और ये जो बड़ी वाली हैं इनको हम क्या देते हैं, हैवी चेन्स। तो इसको एच टू एल टू करके हम लोग जानते हैं, दो छोटी चेन्स और दो लॉन्ग चेन्स। ठीक है, तो कितने, चार पेप्टाइड चेन्स की ये बनी हुई है, चार पेप्टाइड चेन्स की ये बनी हुई है, दो हैवी और दो लाइट चेन्स की। ये एंटीबॉडी का एक स्ट्रक्चर होता है और ये डायग्राम भी आपको बनाना आ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो थ्योरी में नहीं एक्सप्लेन किया हुआ थोड़ा बहुत मैं आपको बता देती हूँ। ठीक है, यहाँ पे और कुछ नहीं, लाइट चेन ही आएगा। ठीक है, ये लाइट चेन्स हैं और लाइट और हैवी चेन्स देखो एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड हैं। ये जो बॉन्ड्स इनमें डाइसल्फाइड बॉन्ड्स हैं। अब बुक में कहीं लिखा नहीं हुआ कि कितने डाइसल्फाइड बॉन्ड हैं, लेकिन आपको डायग्राम से काउंट करके याद करने पड़ेंगे। One two three four five तो फाइव इधर होंगे, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, तो सिक्सटीन डाइसल्फाइड बॉन्ड्स हैं। ठीक है, ये आपको याद करने होंगे। <coughs> और हैवी और लाइट चेन के बीच कितने हैं? वन, टू, थ्री, फोर हैं, जो हैवी और लाइट चेन को आपस में ज्वाइन कर रहे हैं। हैवी चेन के आपस में कितने हैं? One, two, three, four, four इस तरफ, फोर इस तरफ, एट। लाइट चेन के आपस में कितने हैं? One, two, three, four, four इस तरफ और फोर इस तरफ, एट। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये डायग्राम से ही आपको ये चीज़ें याद करनी होंगी। ये डायग्राम ड्रॉ करने की आप लोगों को प्रैक्टिस करनी होगी। ठीक है, अब डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंटीबॉडीज़, <coughs> ये जिन बच्चों ने प्लस वन में मेरे साथ थे उनको भी मैंने याद कराया था, लेकिन दोबारा से करा देती हूँ। यहाँ पे जी ए एम ई की बात हो रखी है, जिनको मैंने आपको कहा था कि हम गेम वर्ड से ही याद कर सकते हैं, लेकिन इसके अलावा डी भी होती है, तो गेम्ड वर्ड बना करके आप इसको लर्न कर सकते हो। ये एक निमोनिक है इसको, इन एंटीबॉडीज़ को याद करने के लिए। ठीक है, तो एंटीबॉडीज़ का जो रिस्पॉन्स होता है वो पर्टिकुलरली ब्लड के थ्रू होता है, जैसे मैंने आपको बताया, इसलिए इसको ह्यूमोरल रिस्पॉन्स, क्योंकि बॉडी ह्यूमर्स बोल देते हैं हम बॉडी फ्लूइड्स को। ठीक है, जो तो दो तरह का रिस्पॉन्स होता है, एक ह्यूमोरल रिस्पॉन्स, उसके बारे में हम बात कर चुके हैं। दूसरा रिस्पॉन्स होता है सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स, जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि T lymphocytes cell mediated immune response करते हैं, यानी वो खुद जाके लड़ते हैं।
ठीक है, तो ये Immunity की बात हो गई। अब आगे क्या मेंशन्ड है? आगे ये मेंशन्ड है कि कई बार हमारी बॉडी नहीं इतना फाइट कर पाती और कई बार human organs like heart, eye, liver, kidney failure हो जाते हैं और ये सभी ऑर्गेनिजम्स <clears throat> इतना अच्छे से काम नहीं कर पाते और they fail to function satisfactorily और ट्रांसप्लांटेशन फिर इसका एकमात्र इलाज रह जाता है ताकि लोग नॉर्मल लाइफ जी सकें। तो फिर हमें सूटेबल डोनर की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो हम किसी भी ऑर्गन, किसी भी डोनर से क्यों ऑर्गन नहीं लेते हैं, स्पेसिफिक डोनर ही क्यों ढूंढते हैं, ठीक है। रीज़न क्या है? यही एंटीबॉडीज़, जो फॉरेन से कोई चीज़ एंटर करेगी उसकी एंटीजेंस हमारी बॉडी जैसे नहीं होंगे तो इम्यून रिस्पॉन्स आएगा। ये चीज़ जब हम प्लस वन में ब्लड ट्रांसफ्यूजन की बात करते हैं तो उस चीज़ में भी आप लोग ये समझ चुके हैं। सिर्फ ऑर्गन डोनेट करने की बात नहीं है, ब्लड भी किसी से लेना हो तो उसमें भी ये चीज़ें ध्यान रखनी पड़ती हैं, आप लोगों को ये अच्छे से पता है, ठीक है। तो क्या चेक करते हैं? एंटीजन एंटीबॉडी ही चेक करते हैं डॉक्टर्स। तो ग्राफ्ट्स किसी भी सोर्स से लिए जाएँ, grafts from just any source, animal, another primate. Primate मतलब अब चलो किसी भी रैंडम एनिमल से नहीं लेते, फिर कुछ लोग कह देते हैं ठीक है प्राइमेट से ले लो, मंकीज, एप्स, मैन, ये प्राइमेट होते हैं, प्राइमेट से ले लो या दूसरे ह्यूमन से ले लो, तो ऐसे भी रिजेक्ट हो जाते हैं क्योंकि बॉडीज़ उन चीज़, वो चीज़ बॉडी की नहीं है, बाहर से आई है, तो बॉडी उसके खिलाफ एंटीबॉडीज़ बनाना शुरू कर देगी, तो ऐसे ग्राफ्ट्स रिजेक्ट हो जाएंगे सूनर और लेटर। तो अगर हम काफ़ी मैचिंग करने की कोशिश करके भी अगर हम लेते हैं, काफ़ी मैचिंग के बाद भी, तो भी हमें इतनी अभी तक इतनी नॉलेज नहीं हो सकी कि हम सारे ही एंटीजन्स को स्टडी कर पाए हों, तो स्टिल ऐसे इंसानों को कई बार पूरी लाइफ, कई बार कुछ साल और कई बार पूरी लाइफ ये इम्यूनोसप्रेसेंट्स लेने पड़ते हैं। एक इम्यूनोसप्रेसेंट मेडिसिन का मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल बता देती हूँ, साइक्लोस्पोरिन ए, ये एक इम्यूनोसप्रेसेंट है जिसको ज़्यादातर लिया जाता है ताकि बॉडी एंटीबॉडीज़ ना बनाए।
ठीक है, ये साइक्लोस्पोरिन ए वैसे किसी फंगस से डिराइव किया जाता है, उसके बारे में हम आगे बढ़ेंगे। तो ये साइक्लोस्पोरिन ए एक दवा है जिसको दिया जाता है ज़्यादातर केसेस में। तो बॉडी <clears throat> लेकिन इसका प्रॉब्लम क्या रहता है कि बॉडी की Immunity ओवरऑल ही लो कर देती है, तो और भी कई बीमारियां लगने के काबिल रहते हैं। तो ऐसे पेशेंट को बहुत ध्यान रखना पड़ता है इन्फेक्शन वगैरह से बचने के लिए। आजकल तो खैर हम सभी रख रहे हैं कोरोना के बाद से मास्क वगैरह का, लेकिन ऐसे पेशेंट्स शुरू से ही उनको रखना पड़ता है। तो ग्राफ्ट यानी कि कोई भी चीज़ जो बाहर से इम्प्लांट की जाती है बॉडी में तो वो ऐसे रिजेक्ट हो जाती है, तो क्योंकि बॉडी में कैपेबिलिटी होती है अपने और बाहर के सेल्स को डिफ्रेंशिएट करने की। तो ये हमने पहले Immunity को दो डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड किया, innate immunity and acquired immunity. Innate immunity जो इनबॉर्न थी और अक्वायर्ड Immunity जो इस तरीके से सेल मीडिएटेड हो सकती है टी साइट्स की द्वारा, और ह्यूमरल Immunity हो सकती है बी लिम्फोसाइट्स के द्वारा, जिसमें टी लिम्फोसाइट्स मदद करते हैं एंटीबॉडीज़ के थ्रू। ठीक है, अब हम Immunity की ये एक क्लासिफिकेशन थी, हम दूसरी क्लासिफिकेशन Immunity की एक और कर सकते हैं। इसको एक्टिव या पैसिव Immunity में हम डिवाइड कर सकते हैं। एक्टिव यानी एनर्जी इस्तेमाल होना और पैसिव यानी एनर्जी ना इस्तेमाल होना। तो यानी एक्टिव Immunity वो होती है जिसमें बॉडी को खुद कोशिश करनी पड़ती है एंटीबॉडीज़ बनाने की, और पैसिव Immunity वो होती है जिसमें हम बनी बनाई एंटीबॉडीज़ बॉडी में डाल देते हैं। ठीक है, तो एक्टिव Immunity जैसे कि बॉडी एंटीजन से एक्सपोज हो, बेशक लिविंग एंटीजन्स या डेड माइक्रोब्स के एंटीजन्स या कुछ प्रोटीन से एक्सपोज किया जाए और बॉडी खुद एंटीबॉडीज़ बनाए, तो ऐसी Immunity को हम लोग कहते हैं एक्टिव Immunity. ठीक है, एक्टिव Immunity स्लो होती है और टाइम लगाती है इफेक्टिव रिस्पॉन्स देने के लिए।
तो अगर हम ये तो वैसे नेचुरल तरीके से भी, जैसे मम्स का सुना होगा आपने कि एक बार हो जाता है, सेकंड टाइम ज़्यादातर केसेस में नहीं होता है, क्योंकि बॉडी एंटीबॉडीज तैयार कर लेती है और दूसरी बार जब सेम इन्फेक्शन होना शुरू होता है तो बॉडी विगरसली अटैक कर देती है, ठीक है। हम क्या कर सकते हैं, हम जैसे कि पोलियो वैक्सीन के केस में मैं आपको बताती हूँ कि उसमें डेड एंटीजन्स भी हम लोग डाल देते हैं, ठीक है, लेकिन रेडीमेड एंटीबॉडीज़ नहीं डाल रहे, डेड एंटीजन डाल देते हैं तो बॉडी फिर भी एक्टिव Immunity ही कर रही है। जब बॉडी एंटीबॉडी खुद बनाए, बेशक हम एंटीजन इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, बेशक नेचुरल एंटीजन इंट्रोड्यूस हो रहे हैं, लेकिन बॉडी एंटीबॉडी खुद बना रही है तो उसको हम एक्टिव Immunity बोलेंगे, ठीक है। अब इंजेक्ट करेंगे अगर माइक्रोब्स को ज़बरदस्ती तो ड्यूरिंग इम्यूनाइजेशन और इन्फेक्शियस ऑर्गेनिजम्स, तो हम लोग इससे नेचुरल हम लोग Immunity प्रोवाइड कर सकते हैं बॉडी को, ठीक है। अब जब रेडीमेड एंटीबॉडीज़, ये हो गया एक्टिव Immunity के बारे में, लेकिन जब रेडीमेड एंटीबॉडीज़ हम लोग डालें, ठीक है, तो पैसिव Immunity. जैसे सांप काट गया तो वो हम वो नहीं करेंगे, स्नेक बाइट के ऊपर हम लोग वेट नहीं करेंगे कि बॉडी खुद एंटीबॉडीज़ बनाए, बनी बनाई एंटीबॉडीज़ इंट्रोड्यूस करेंगे, तो वो हो गई पैसिव Immunity, ठीक है। अब जो मिल्क होता है मदर का, फर्स्ट मिल्क होता है, उसको हम कोलोस्ट्रम बोलते हैं, जिसमें antibodies antigen sorry IgA बहुत ज़्यादा होती है अमाउंट में। तो ये आईजीए जो मदर मिल्क से बच्चे को मिलती है, ये एक तरीके से क्या है, पैसिव Immunity, क्योंकि बनी बनाई एंटीबॉडीज़ मिल रही हैं। अब थ्रू प्लेसेंटा कौन सी मिलती है, आईजीजी मिलती है, तो ये भी क्या है, पैसिव Immunity ही मिलती है, जो कि बनी बनाई एंटीबॉडीज़ बच्चे को मिल जाती हैं, ठीक है। सो एक्टिव Immunity जो बॉडी खुद बनाए, पैसिव जो बनी बनाई एंटीबॉडीज़ बाहर से मिल जाएं। अब जो इम्यूनाइजेशन या वैक्सीनेशन हम करते हैं, ये बॉडी के मेमोरी बेस्ड होता है, जैसे कि मैंने आपको एक्टिव कराते हुए बता दिया वैसे, ठीक है, कि वैक्सीनेशन में हम लोग क्या करते हैं, एंटीजेनिक या तो प्रोटीन्स डालते हैं पैथोजन के, या मरे हुए या इनएक्टिवेटेड वीक पैथोजन डालते हैं जो बीमारी लगाने के काबिल नहीं होते, लेकिन बॉडी को प्रोवोक करने के काबिल सिर्फ होते हैं। ऐसे इन चीज़ों को हम बॉडी में डाल देते हैं और फिर एंटीबॉडीज़ नेचुरल तरीके से प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है। और फिर जब एक्चुअल इन्फेक्शन होता है तो ऐसे पैथोजेनिक एजेंट्स को वो बहुत जल्दी ही न्यूट्रलाइज कर देती हैं, यानी ख़त्म कर देती हैं और उनको बीमारी लगाने के काबिल नहीं छोड़ती हैं, ठीक है। तो वैक्सीन्स एक तरीके से मेमोरी भी जनरेट कर देती हैं, ठीक है। पहली बार इंट्रोड्यूस किया, बॉडी ने, बॉडी की एंटीबॉडी प्रोवोक हो गई और बी और टी लिम्फोसाइट्स उसके लिए बन के तैयार हो गए, तो अब बी इन, इनमें मेमोरी जनरेट होगी। नेक्स्ट टाइम जब असली पैथोजन आया तो इन्होंने उसको न्यूट्रलाइज कर दिया और क्विकली, क्विकली न्यूट्रलाइज कर दिया और बिल्कुल बीमारी लगाने नहीं दी, क्योंकि इसमें एंटीबॉडी प्रोडक्शन जो सेकेंडरी या हैवी रिस्पॉन्स होता है उसमें बहुत ज़्यादा एंटीबॉडी प्रोडक्शन होती है, मासिव प्रोडक्शन होती है, स्ट्रॉन्ग रिस्पॉन्स होता है। तो if a person is infected with some deadly microbes, अगर पर्सन कोई डेडली माइक्रोब से इन्फेक्टेड है तो क्विक इम्यून रिस्पॉन्स चाहिए होता है, ठीक है, जैसे टेटनस में तो हम बनी बनाई एंटीबॉडीज़ डाल सकते हैं। अब टेटनस की एक्चुअली में यहाँ पे बनी बनाई एंटीबॉडीज़ का बताया गया है, तो ये बनी बनाई एंटीबॉडीज़ डालेंगे, जैसे चोट लग जाती है हमारे यहाँ पे, ठीक है, कोई हम लोग कहते हैं कि भाई, अ, कोई गंदा लोहे, गंदे लोहे से लग गया है या मिट्टी पे आप गिर गए हो और फिर चोट लगी है तो आपको टेटनस का इंजेक्शन लगाना चाहिए। क्यों? वो बनी बनाई एंटीबॉडीज़ हम लोग इंजेक्ट करवाते हैं, ठीक है। तो वो पैसिव इम्यूनाइजेशन। वैसे मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि टेटनस की दो तरह की एंटी, अ, होती है इम्यूनाइजेशन, एक्टिव भी होती है और पैसिव भी होती है, ठीक है। लेकिन हम लोग जो ज़्यादातर इंजेक्शन्स लेते हैं, अ, वो पैसिव ही होते हैं क्योंकि चोट लगने के बाद होता है, ठीक है। और जो डीपीटी वैक्सीन होती है वो एक्चुअली, अ, इसकी एक्टिव में जाती है। डीपीटी होती है for diphtheria pertussis tetanus, DPT is for diphtheria, pertussis यानी वूपिंग कफ, काली खांसी, ये एक्टिव होती है, ठीक है। लेकिन जिस टेटनस एंटीटॉक्सॉइड की हम बात कर रहे हैं, चोट लगने के बाद जो हम लेते हैं, ठीक है, वो पैसिव होती है। डीपीटी एक्टिव है।
ठीक है, तो डीपीटी जो होती है वो सात साल के बच्चे तक को दी जाती है और एक्टिव होती है। और बाद में चोट लगने के बाद जो हम लेते हैं, ये सांप के स्नेक वेनॉम के बाद, स्नेक बाइट के बाद लेते हैं, ये सारी जो होती हैं ये पैसिव इम्यूनाइजेशन लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे इमीडिएट रिक्वायरमेंट हम लोगों को चाहिए होती है। ठीक है, तो रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की मदद से, जैसे हमने बताया था कि मैंने आपको कि टोमेटो बनाना जैसे बनाए जा रहे हैं, तो रिकम्बिनेंट डीएनए बायोटेक्नोलॉजी के टाइम मैंने आपको बताया कि सो रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी ऐसे एंटीजेनिक पॉलीपेप्टाइड्स को हम लोग प्रोड्यूस कर पा रहे हैं कि सीधा हम एंटीजेनिक प्रोटीन ही डाल दें, ऑर्गेनिज्म मरा हुआ जिंदा कैसा भी डालने की ज़रूरत ना पड़े, ताकि हम सेफ वैक्सीन्स बना सकें। लेकिन ऐसे अभी हम लार्ज स्केल प्रोडक्शन नहीं हमने तैयार किया तो हम कर सकते हैं। तो लेकिन <clears throat> हम लोगों ने कुछ चीज़ों की, जैसे हेपेटाइटिस बी वैक्सीन यीस्ट से प्रोड्यूस करा के ऐसे ऑर्गेन इनकी हम हाई अवेलेबिलिटी करा चुके हैं, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट थी, हेपेटाइटिस भी बहुत ज़्यादा फैला जा रहा है और इसकी अवेलेबिलिटी ये ख़तरनाक भी बहुत ज़्यादा है, तो इसके लिए हम लोग ये वैक्सीन प्रोड्यूस कर चुके हैं हेपेटाइटिस बी के लिए। तो ये हो गया, क्या डिस्कस कर लिया हमने अभी वैक्सीन्स और इम्यूनाइजेशन के बारे में। ठीक है, जस्ट वैक्सीन और immunisation, oh sorry, just vaccine और इम्यूनाइजेशन एक बार आप रीड करें। ठीक है, दो तीन मिनट दे रही हूँ मैं आपको क्योंकि लगातार हो जाएगा। जस्ट दो तीन मिनट ज़रा रीड करो इसको, ठीक है, फिर हम ये कंटिन्यू करते हैं एलर्जीज।
चलो Allergy स्टार्ट करते हैं।
ये आपकी टेक्स्ट बुक से ही है ना, बस वो पॉइंट्स नोट करते जाना जो एक्स्ट्रा। Allergy क्या होती है, हम लोग नॉर्मल सुन लेते हैं ना, मुझे Allergy होगी भी, स्किन रैश हो गया Allergy होगी, जुकाम हो गया Allergy होगी। तो जुकाम में राइनो वायरस इन्फेक्शन और Allergy दोनों के हमें ऑलमोस्ट एक जैसे सिम्टम्स मिल जाते हैं, तो हम लोग को समझ नहीं आता कि Allergy क्या है या जुकाम है, या कई बार हमें <coughs> अपनी हरकतों का पता होता है कि हम आइसक्रीम खाना नहीं छोड़ रहे हैं तो वायरस को कोल्ड एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं तो राइनो इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। तो वायरल इन्फेक्शन है, या हमें पता होता है कि इस सीज़न में मुझे हर साल Allergy हो जाती है, तो ये पोलन Allergy है या कोई एलर्जिक रिएक्शन है, या हम टेस्ट भी करा लेते हैं एलर्जीज, ठीक है। कई बार क्या होता है कि हम कोई नई जगह पे गए और अचानक हम लोग को छींक खांसी आना शुरू हो जाती है, कोई रीज़न समझ नहीं आता, यानी कुछ ठंड ऐसे गलत चीज़ खाई भी नहीं है तो <clears throat> या इतना ठंड से एक्सपोजर भी नहीं हुआ, रीज़न समझ नहीं आ रहा, <clears throat> एकदम से हुआ और फिर सिम्टम्स ख़त्म हो गए। तो रीज़न क्या होता है, हम लोग हम लोग में से कुछ ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं to some particles in the environment, ठीक है। ऐसी चीज़ें हो सकती हैं नई जगह पे जो हम गए हैं, नए ऑर्गेनिजम्स या नई माइट्स वगैरह वहाँ पे हों, या कोई पोलन ग्रेन वहाँ पे कोई पर्टिकुलर फ्लावर्स हो रहे होंगे जो डिफरेंट हैं उस नई जगह पे, तो वो जब हम इनहेल कर लेते हैं हवा के साथ, ऑक्सीजन के साथ, तो ये हमारे लिए एलर्जिक रिएक्शंस कॉज कर देते हैं। तो ये जो हमारी बॉडी एग्जैगरेटेड रिस्पॉन्स, एक हैवी रिस्पॉन्स देती है इम्यून सिस्टम हमारा अगेंस्ट these particular antigens जो एनवायरनमेंट में नॉर्मली प्रेजेंट होते हैं, they may be pollens, mites और एनीथिंग, तो इनके अगेंस्ट हमारी बॉडी जो ऐसा रिस्पॉन्स देती है इसको हम कहते हैं Allergy. ये सब्सटेंसेस जिनसे हमें Allergy होती है, इन सब्सटेंसेस को हम कहते हैं एलर्जेंस, जिनसे हमारी बॉडी जिनके अगेंस्ट इम्यून रिस्पॉन्स दे रही है। और Allergy के लिए जी ए एम ई डी में से Allergy के लिए I G E type of antibody responsible होती है। अब ज़्यादातर जो Allergy होती है वो मिट्टी से, पोलन से, एनिमल डैंडर से हो रही है। अभी जैसे मौसम चेंज हो रहा है, गर्मी से सर्दी आ रही है, तो काफ़ी लोगों को इस सीज़न में पर्टिकुलर, क्योंकि नए प्लांट्स ने ग्रो करना शुरू किया है, तो इस सीज़न में बहुत लोगों को एलर्जीज भी हो रही हैं, है ना। आ, मिट्टी से हो जाती है। प्लस इस सीज़न में हम लोग जब हमने बॉक्स बेड्स में अपने कपड़े रख रखे होते हैं विंटर्स के, हम वो उनको निकालते हैं तो कई बार उसमें भी थोड़ी बहुत डस्ट पार्टिकल वगैरह होते हैं, उनके डस्ट पार्टिकल्स हम लोग को चढ़ जाते हैं, उससे भी हमें Allergy वगैरह हो जाती है। एनिमल डैंडर से हम लोग को Allergy हो जाती है, ठीक है। Then ऐसे सिम्टम्स एलर्जिक रिएक्शन के ज़्यादातर क्या हो सकते हैं, छींक आना, आँखों से पानी आना, नाक का बहना और सांस में दिक्कत होना, ये सब ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस हो सकते हैं। इसके अलावा कई बार कुछ स्किन को कोई चीज़ टच करती है, हमने कोई नया सोप यूज़ किया, कोई ऑइंटमेंट यूज़ कर लिया, कोई क्रीम यूज़ कर ली, तो उन चीज़ों से बॉडी स्किन पे रैशेज, स्वेलिंग, ये सब कुछ भी एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं। ठीक है, Allergy होती क्यों है, क्या मैनिफेस्टेशंस क्यों होती हैं, ये इसमें हमारे जो कुछ chemicals like histamine and serotonin जो रिलीज होते हैं फ्रॉम the mast cells, ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं एलर्जिक रिएक्शंस के लिए। ठीक है, जिन बच्चों को याद है उनको हम ये सब्सटेंसेस भी याद होंगे कि हम बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन जब प्लस वन में करते हैं उन उस टाइम पे भी हम ऐसे निकाल लेते हैं, ये सब हम स्टडी करते हैं। ठीक है, आ, लेकिन नहीं भी याद तो यहीं से बस इतना ही ध्यान में रख लो, वो जब रिवाइज करोगे तब देख लेना कि मास्ट सेल्स हिस्टामिन और सीरोटोनिन रिलीज करते हैं, जिसकी वजह से ये एलर्जिक के सिम्टम्स आते हैं। कौन से केमिकल्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं? हिस्टामिन एंड सीरोटोनिन। ये एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन है। Then for determining the cause of allergy, अब आप, आपने सुना होगा कि लोग Allergy टेस्ट कराते हैं कि भाई मुझे हर मौसम में इसी टाइम पे क्यों हो जाती है और मुझे समझ नहीं आ रहा मुझे किस चीज़ से Allergy है, या कि मैं उस पर्टिकुलर चीज़ को अवॉइड कर सकूँ। नहीं तो हम मल्टीपल चीज़ें अवॉइड करना शुरू कर देते हैं। ठीक है, अब मल्टीपल चीज़ें तो भाई मुझे तो ये भी अच्छा लगता है, मुझे आइसक्रीम भी अच्छी लगती है, मुझे कर्ड भी अच्छी लगती है, मुझे लेकिन हो सकता है इन सब चीज़ों से मुझे Allergy हो ही ना हो, मुझे किसी और चीज़ से, कोई पोलन ग्रेन से, तो मैं इनको क्यों अवॉइड करूँ, मेरे को तो ये अच्छा लगता है। तो उस केस में हम लोग क्या करते हैं, Allergy टेस्ट करा लेते हैं। तो Allergy टेस्ट कैसे किया जाता है? Allergy टेस्ट करने के लिए हम लोग पेशेंट को थोड़ा सा इंजेक्ट करते हैं विद पॉसिबल एलर्जेंस और फिर रिएक्शंस को स्टडी करते हैं। आजकल तो ये ब्लड कलेक्ट करके उसी से Allergy टेस्ट कर, कर लेते हैं। ठीक है, I don't know क्या प्रोसीजर्स है। ठीक है, तो यूज़ ऑफ ड्रग्स। अब हम लोग को जब Allergy होती है हम लोग क्या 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 सब्सटेंसेस लेते हैं? सिट्राजिन, लीवोसिट्राजिन, मॉन्टेलुकास्ट, ये सब मेडिसिन लेते हैं ना आप लोग। मेडिसिन खैर आपको सिलेबस के लिए याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप लोग लेते होगे इसलिए मैंने नाम ले दिए। तो सिट्राजिन का नाम तो सबने सुना होगा, सिट्राजिन का, है ना। तो ऐसे ड्रग्स जो होते हैं ये एक्चुअली में क्या काम करते हैं, ये जो इन ये केमिकल्स हैं हिस्टामिन वगैरह, एंटी हिस्टामिनिक सब्सटेंसेस होते हैं ये। ठीक है, so use of drugs like anti histamine, adrenaline, anti allergics are actually anti histamine. ठीक है, इसके अलावा एड्रेनलिन और कुछ स्टेरॉइड्स, जब एंटी हिस्टामिन से ना काम चले स्टेरॉइड्स हम लोग लास्ट में देना प्रेफर करते हैं, क्योंकि steroids can have a bad effect also, because steroid हमारी बॉडी में खुद प्रोड्यूस होते हैं, लेकिन अगर लंबे टाइम लेने पड़ जाए तो बॉडी खुद पीछे हट जाती है इनको प्रोड्यूस करने में। और फिर काफ़ी सर्जिकल प्रोसीजर या काफ़ी ऐसे मेडिकल प्रोसीजर्स होते हैं जो हम इन पेशेंट पे नहीं कर सकते। और स्टेरॉइड्स लेने का एक्चुअली क्या होता है, एक पर्टिकुलर प्रोटोकॉल होता है, उसी पे स्टिक करके इसको लेना चाहिए, अपने आप से नहीं लेना चाहिए, बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के, गाइडेंस के नहीं लेना चाहिए कभी भी। ठीक है, तो स्टेरॉइड्स बिल्कुल लास्ट पे ऑप्शन होते हैं। लेकिन मॉडर्न डे हमारा लाइफस्टाइल जो है एक्चुअली हमारी Immunity बहुत ज़्यादा लो हो गई है और Allergy बहुत ज़्यादा लोगों को होनी शुरू हो गई है, ठीक है, स्पेशली बच्चों को जो मेट्रो सिटीज़ में रहते हैं, क्योंकि ज़्यादातर एंटीजन से एक्सपोजर से बचा के रखा जाता है शुरू से और इनकी Immunity फिर काफ़ी लो हो जाती है। इस वजह से एलर्जीज़ और एस्थमा जैसी बीमारियाँ बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई हैं। एस्थमा भी मेनली Allergy की वजह से ही होता है, उसका थोड़ा बड़ा वर्जन ये होता है, ठीक है, क्योंकि ये अर्ली लाइफ में हम लोग बचा बचा के रखते हैं, ठीक है, मिट्टी ना लग जाए, ये ना लग जाए, उस वजह से। अब दोनों उस चीज़ के पॉजिटिव इफेक्ट्स भी हैं कि हाँ डिजीज़ नहीं लगता, लेकिन नेगेटिव इफेक्ट भी उस चीज़ का हो जाता है। दोनों चीज़ें पॉजिटिव एंड नेगेटिव, हम ये नहीं कह सकते कि खेलने दो मिट्टी में, लेकिन उस चीज़ का बुरा इफेक्ट भी हो सकता है, ठीक है, स्टार्टिंग में कोई भयंकर बीमारी लग सकती है, लेकिन बाद में फिर ना करें तो Allergy भी हो सकती है। कोई भी मतलब कि हर चीज़ के पॉजिटिव एंड नेगेटिव्स होते हैं। So this is about allergies, ठीक है। मेनली क्या है Allergy, ये रिएक्शन को बोलते हैं। एलर्जन जिसके खिलाफ रिएक्शन हुआ है, आई जी ई एंटीबॉडीज, ज़्यादातर एलर्जन होते हैं डस्ट, पोलन, एनिमल डैंडर। क्या क्या symptoms? Sneezing, watery eyes, running nose, difficulty breathing. Chemicals कौन से रिस्पॉन्सिबल? हिस्टामिन, सेरोटोनिन। कहाँ से रिलीज होते हैं? मास्ट सेल से, ठीक है। स्टडी करने के लिए हम पॉसिबल एलर्जेंस को थोड़ा थोड़ा इंजेक्ट करके देखते हैं रिएक्शंस। एंटी एलर्जिक्स में क्या क्या लेते हैं? Antihistamine, adrenaline, steroids in rare cases. और मॉडर्न डे लाइफस्टाइल Immunity काफ़ी कम कर दी है। एलर्जिक रिएक्शंस, एस्थमा जैसी प्रॉब्लम्स बहुत ही ज़्यादा कॉमन हो गई हैं, क्योंकि स्टार्टिंग की लाइफ में हम प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट में रखते हैं बच्चों को। बस एक टॉपिक हम Autoimmunity का कर लेते हैं। Autoimmunity, बॉडी की अपने ही खिलाफ Immunity. कुछ रेयर केसेस में बॉडी अपने ही खिलाफ, अपने ही सेल्स के खिलाफ एंटीबॉडीज़ बनाना शुरू कर देती है, ठीक है। तो एक्चुअली मेमोरी बेस्ड Immunity की, अ, क्या होती है, जो बॉडी के, बॉडी को ये एबिलिटी प्रोवाइड करती है कि बॉडी अपने सेल्स को बाहर के सेल्स से डिफ्रेंशिएट कर पाए। लेकिन Autoimmunity का समझ नहीं आ रहा, Autoimmunity में ये एबिलिटी ख़त्म हो जाती है इसकी। कोई एक पर्टिकुलर सेल को, को, अ, कोई बॉडी अपने पर्टिकुलर ऑर्गन को अपना समझना बंद कर देती है, उसको ये लगना शुरू हो जाता है कि ये फॉरेन सेल है और उसके अगेंस्ट ये एंटीबॉडीज़ बनाना शुरू कर देती है, ठीक है। तो इसका क्या एग्जैक्टली रीज़न है ये उतना समझ नहीं आ रहा।
ये कई बार कुछ जेनेटिक कारण कि जेनेटिक्स में होता है कि सभी में आ, कि इनके पूर्वजों में भी ये थी ऑटो इम्यून डिसऑर्डर और आगे भी जैसे हम लोगों ने आ, कुछ पिछले जो चैप्टर्स ह्यूमन फिजियोलॉजी जब हम करते हैं वहाँ पे हम बहुत एग्जांपल्स इसकी ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स की करते हैं जैसे कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस ठीक है ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जहाँ पे बॉडी ये पहचानना ख़त्म कर देती है कि ये जो सेल्स हैं स्पेशली जॉइंट्स के इस पर्टिकुलर केस में ये सेल्स मेरी बॉडी के हैं या बाहर के हैं और इनके खिलाफ अटैक करना शुरू कर देती है। ठीक है मेम्ब्रेन को अटैक करना शुरू कर देती है जिससे कि मूवमेंट पॉसिबल नहीं हो पाती जॉइंट्स में इन्फ्लेमेशन हो जाती है जॉइंट की मूवमेंट बहुत डिफिकल्ट हो जाती है जॉइंट ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं। तो ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है ज़्यादातर फीमेल्स में ये बहुत ज़्यादा कॉमन है। ऐसे और भी इम्यून रिस्पॉन्स बॉडी के खिलाफ होना शुरू हो जाते हैं ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स हैं जो बॉडी को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत प्रोवाइड करते हैं। इस पर्टिकुलर केस में क्या होता है कि बॉडी सेल्फ सेल्स और फॉरेन सेल्स को डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाती है। ज़्यादातर ये जेनेटिक रीजंस भी हो सकते हैं और इडियोपैथिक रीजंस इसके ज़्यादा होते हैं, यानी कि अननोन रीजंस हमें समझ नहीं आता कि ये क्यों हो रहा है। ठीक है तो आज हमने Immunity बेसिकली कवर की। ठीक है, कुछ हद तक Immunity जिसमें हमने inborn immunity acquired immunity active passive immunity vaccination immunization allergies और Autoimmunity हमने कवर की। हमारी बॉडी का प्रॉपर इम्यून सिस्टम क्या क्या चीज़ें बॉडी में इन्वॉल्व होती हैं, वो सब हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टडी करेंगे along with AIDS and cancer ठीक है, आज कराऊँगी तो ये ज़्यादा हो जाएगा। जितनी भी चीज़ें यहाँ पे मैंने बस एक्स्ट्रा बताई हैं, जैसे ये डीपीटी के बारे में आईजीजी के बारे में साइक्लोस्पोरिन ए के बारे में, ये गेम निमोनिक के बारे में एन के सेल्स बोल देते हैं नेचुरल किलर को, ठीक है, इननेट को इनबॉर्न बोल देते हैं। तो ये कुछ चीज़ें बुक में नोट करें और ये लाइसोजाइम होता है सलाइवा में, तो ये सब चीज़ें नोट डाउन करें और अपने हैंड रिटन नोट्स ज़रूर तैयार करें। इस पर्टिकुलर केस में बुक से ही तैयार कर लें along with the concepts I have told you. ठीक है, अपने हैंड रिटन नोट्स तैयार करें क्योंकि यही टाइम है, इसके बाद टाइम नहीं होगा अपने हैंड रिटन नोट्स तैयार करने का। आप खुद से तैयार करें, टाइम लगा के तैयार करें। ठीक है, सो आज का लेक्चर हम यहीं एंड करते हैं। That's all with this lecture. Study well, study hard, all the best.